Hello everyone, welcome to Gayatri kitchen. आज हम आपके साथ शेयर करेंगे अनरसा की रेसिपी। ये एक प्रकार की मिठाई है जो स्पेशली बिहार में बहुत प्रसिद्ध है। खाने में ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है और आप इसे बहुत ही आसान तरीके से घर में मौजूद सामग्री के साथ बना सकते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। अनारसा मिठाई को हम दो स्टेप्स में बनाएँगे। सबसे पहले हम खोए को भुनेंगे और दूसरे स्टेप में हम चावल के आटे को गूँथेंगे। तो हमने करीबन डेढ़ सौ ग्राम खोआ लिया है और अब हम इसे भुनेंगे। हमने ऑलरेडी गैस ऑन करके पैन को गर्म कर लिया है और अब हम उसमें डालेंगे खोआ और गैस के फ्लेम को कर देंगे लो और इसे कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे। देखिए हमारा जो खोआ है वो मेल्ट होने लगा है और इसका कलर भी थोड़ा चेंज होने लगा है। हमें इसे ज़्यादा नहीं भुनना है, सिर्फ चार से पाँच मिनट। और अब हम इसमें डालेंगे सौ ग्राम पिसा हुआ चीनी। आप इसकी जगह खड़ा चीनी भी इस्तेमाल कर सकते हैं और चीनी डालने के बाद इसे एक बार फिर अच्छे तरीके से मिला लें। और अब हम इसमें डालेंगे Dry fruits. किशमिश को हमने भिगो लिया था और इसके साथ हमने डाला है बादाम और पिस्ता, जिसे हमने बारीक काट लिया है। और इन सबको अच्छी तरीके से मिला दें और हमारा खोआ की स्टफिंग बनके तैयार है। और अब हम चावल के आटे को गूँथेंगे। इसे गूँथने के लिए हम गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो हमने गैस ऑन करके पैन रख दिया है और अब हम इसमें डालेंगे पानी जितना हमें आटा गूँथने में लगेगा। और अब हम इसमें डालेंगे 100 ग्राम पिसा हुआ चीनी। इसकी जगह आप खड़ा चीनी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब पानी में उबाल आ जाएगा और चीनी मेल्ट हो जाएगा तब हम गैस को बंद कर देंगे। और अब हम चावल के आटे को गूँथेंगे। तो हमने 200 ग्राम चावल का आटा लिया है एक बड़े से परात में। और अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच Refine oil. चावल के आटे से आप कोई भी चीज़ बनाएं, चाहे वो नमकीन हो या मीठा, तो आटे को गूंथते वक्त आप मोयम कम रखें, नहीं तो तलते वक्त वो चीज़ आपकी फट सकती है। तो आपने देखा कि हमने चावल के आटे में सिर्फ दो चम्मच Refine oil का इस्तेमाल किया है और फिर हम इसे अच्छी तरीके से मिला देंगे। दोनों हाथों का इस्तेमाल कर कर तेल को चावल के आटे में पहले अच्छी तरीके से मिला लें। और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा चीनी का जो पानी हमने बनाया है उसे डालकर इसे गूँथ लेंगे। चावल के आटे को गर्म पानी के साथ ही गूँथना होता है, लेकिन पानी उतना गर्म होना चाहिए जितना आप इसे गूँथ सकें।
और हमें इसे आटे की तरह गूँथना है, जैसा नॉर्मल रोटी के लिए हम आटा लगाते हैं। चावल के आटे को हमने गूँथ लिया है और ये ना ज़्यादा सॉफ्ट है और ना ज़्यादा हार्ड। और अब हम अनारसा मिठाई बनाना शुरू करेंगे।
तो चलिए अनारसा की मिठाई बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गूथे हुए चावल के आटे में से मीडियम साइज़ के बॉल निकाल लेंगे। ये मिठाई खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। इस मिठाई को बना के आप 10 से 20 दिन के लिए रख सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं। और अब हमने एक बॉल लिया है और हाथों से गोल करके फ्लैट कर लिया है। और अब हम इसे बीच से दबाते हुए एक कटोरी का शेप देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच खोआ और वापस से इसे चारों तरफ से दबाते हुए इसके मुंह को बंद कर देंगे। और इसे एक बार फिर से गोल करके फ्लैट कर दें और एक बढ़िया सा शेप दे दें। और अब हम इसके ऊपर सफ़ेद तिल लगाएंगे। सफ़ेद तिल को लगाने के लिए सबसे पहले हम इसके ऊपर लगाएंगे चीनी पानी का घोल। एक चम्मच चीनी को हमने पानी में घोल लिया है और एक ब्रश के हेल्प से इसके ऊपर लगा देंगे। और फिर हम इसे सफ़ेद तिल के ऊपर अच्छी तरीके से पलट लेंगे ताकि तिल अच्छी तरीके से इसके ऊपर लग जाए। थोड़ा हाथों से भी इस पर प्रेस कर दें ताकि तिल अच्छी तरीके से इस पर चिपक जाए। देखिए, और बाकी बॉल्स को भी हम भर लेंगे। एक कटोरी बनाएंगे, उसके अंदर स्टफिंग डालेंगे और फिर इसका मुंह को बंद कर देंगे और गोल करके फ्लैट कर लेंगे। और अब हम लगाएंगे चीनी पानी अच्छी तरीके से और तिल के ऊपर कोट कर लेंगे। और आप चाहें तो इसे हाथों से दोनों हथेली के बीच में थोड़ा दबा भी दें ताकि तिल अच्छी तरीके से इसके ऊपर लग जाए, स्टिक हो जाए। चावल के आटे में खोए की स्टफिंग करने के बाद हमने इसके ऊपर तिल की कोटिंग की है और आप देख सकते हैं कि ऑलरेडी कितने अच्छे लग रहे हैं ये। और अब हम इन्हें तलेंगे। तलने के लिए हमने ऑलरेडी कढ़ाई में तेल को गरम कर लिया है और इस बात का ध्यान रखना है कि हमें इसे हाई फ्लेम पर नहीं तलना है। गैस के फ्लेम को मीडियम कर दे और फिर एक एक करके इनको तेल में डालें। अगर आपने इसे गरम तेल में डाल दिया, एक तो हमारा तिल भी जल जाएगा और चावल का आटा अंदर से अच्छी तरीके से पकेगा भी नहीं। तो बड़ी सावधानी से एक एक करके इन्हें तेल में डालें और जब ये एक तरफ से हल्का ब्राउन हो जाए तब इसे पलट लें और देखिए ये कितने अच्छे लग रहे हैं।
इसे पलट पलट के आप चारों तरफ से हल्का सुनहरा होने तक फ्राई करें और लगभग ये बिल्कुल तैयार हो चुके हैं और अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए ये कितने अच्छे लग रहे हैं, बहुत ही क्रंची बने हैं ये। और इस तरीके से हम बाकी को भी तल लेंगे। ये भी हमारे तैयार हो चुके हैं और इन्हें भी हमने प्लेट में निकाल लिया है और हमारी अनारसा की मिठाई बनके तैयार है।
देखिए फ्रेंड्स, हमारा अनारसा मिठाई अंदर से कितना अच्छा और कितना क्रंची बना है।
देखिए फ्रेंड्स, अनरसा की मिठाई बनकर तैयार है। ये बहुत ही खस्ता और बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। तो अगर आपको हमारा ये चैनल पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.